ने पंद्रह सौ चार में किया। गुलमुखी नाम से कविता सिकंदर लोदी ने लिखा। इसने बोधन नामक हिंदू को इसलिए मृत्युदंड दिया कि वह हिंदू एवं इस्लाम को समान बताता था। इब्राहिम लोदी की मृत्यु युद्ध स्थल में लड़ते हुए प्रथम शासक मध्यकालीन इतिहास में हो गया। और सिकंदर लोदी ने दोआब पर नियंत्रण करने के लिए राजपूतों को दिल्ली की ओर बढ़ने से रोका, फिर अपनी राजधानी बनाया आगरा को। सिकंदर लोदी ने व, व, वजीर मियाँ ने भौषधि शाह के ग्रंथ का संस्कृत में फारसी अनुवाद किया और तिब्बत सिकंदरी या फरहन सिकंदरी नाम मिला। आगे लज्जत सिकंदर सिकंदर साहिब भारतीय संगीत पर पहला फारसी ग्रंथ लिखा। बहलोल लोदी का मकबरा सिकंदर लोदी ने बनाया। इब्राहिम लोदी के ग्वालियर का आक्रमण के समय वह शासक विक्रमजीत था। आगे है सिकंदर लोदी शहनाई सुनने का शौकीन था। सिकंदर लोदी सल्तनत काल का एकमात्र सुल्तान था जिसने खुम्स का कोई हिस्सा नहीं लिया। मेवाड़ और इब्राहिम लोदी के बीच मालवा के लेकर झगड़ा हुआ था, इसी कारण इसे खतौनी युद्ध राणा संगा इब्राहिम लोदी को हराया। इसी युद्ध में राणा संगा के हाथ कट गया। आगे सल्तनत काल का राज्य व्यवस्था हम लोग कुछ देख लेते हैं। तो देखिए, पहला है मुशरिफ ए मुमालिक, जिसको महालेखाकार कहते हैं, यह आय व्यय का हिसाब रखता था। और अभी जो कैग है कंप्यूटर ऑडिटर जनरल, उस समय उसको मुशरिफ द्वारा बनाए गए लेखा की जांच करने से संबंधित होता था। आगे है मुतसरीफ, कारखाने का प्रमुख होता था मुतसरीफ, कार कारखाने का प्रमुख होता था मुतसरीफ। आगे है अमीर ए मजलिस, यह शाही उत्सव एवं दावतों का प्रबंध करता था। अमीर ए हाजिब सुल्ताने से मिलने वाले लोगों की जांच पड़ताल करता था। बारबाक दरबार का शौकन बनाए रखता था। आगे है वकील ए दर, शाही महल का सुल्तान की व्यक्तिगत सेवाओं की देखभाल। अमीर ए सदा, एक शासक एक शहर या सौ गांव का प्रशासनिक अधिकारी। रसालत ए मुमालिक, विदेश विभाग का प्रधान। आगे है मंत्रिपरिषद को मजलिस खलवत कहा जाता था। मजलिस खास, दरबारी खान, अमीर आदि भाग लेते थे। इक्ता प्रथा का आरंभ इल्तुतमिश ने किया, वेरी इंपॉर्टेंट। इक्ता के प्रमुख को मुक्ता या वली कहा जाता था। चलिए आगे देखते हैं हम लोग से सेना सैनिक का प्रकार। तो खास खेल सुल्तान द्वारा नियुक्त अस्थायी केंद्रीय सैनिक, प्रांतीय सेना वजीस और गैर वजीस, मुस्लिम स्वयंसेवक पाठक पायक खम्स में हिस्सा मिलता था। पैदल सेना पायक को कहते थे पैदल सेना। सब सवार ए बर गुस्तवानी शस्त्रधारी घुड़सवार को कहते थे। और आगे है न्यायालयों का स्तर की बात किया जाए तो वली न्यायालय, काजी ए सुबह का न्यायालय, दीवान सुबह का न्यायालय, रुद्र ए सुबह का न्यायालय। और राजस्व व्यवस्था की बात कर, कर करें सल्तनत काल की, तो सल्तनत काल का वित्त अवस्था सुन्नी विधि पर आधारित था। मदद ए मास दान की भूमि को कहते थे मदन ए मास। और खिराज केवल गैर मुस्लिम से लिया जाता था।
और उपज का एक बटा तीन से एक बटा दो तक लिया जाता था। मुसलमान के लिए व्यापारिक कर ढाई परसेंट और हिंदू के लिए पाँच परसेंट। बहुत बहुत गलती करता था मुस्लिम लोग। घोड़े के व्यापार पर पाँच परसेंट टैक्स था। मसालत भूमि की पैमाइश प्रथा शुरू किया अलाउद्दीन खिलजी ने और इमाम या वक्त के प्राप्त भूमि को प्राप्त करता वंशानुगणित अधिकार प्राप्त था। तो साथियों हमारा दिल्ली सल्तनत खत्म हो, हो गया। चलिए थोड़ा यहाँ पर है देख लेते हैं हम लोग, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे मुगल काल। आगे है कि अभंग नामदेव तुकाराम। भक्तिकालीन संतों में नामदेव इस्लाम से सबसे ज़्यादा प्रभावित थे। नामदेव के गीतात्मक पद गुरु ग्रंथ साहिब में संकलित है। आगे है इसके मराठी गीतों का संकलन अभंग था। नामदेव का कहना था, एक पत्थर की पूजा होती है, दूसरे पैरों तले रौंदा जाता है। यदि एक भगवान तो दूसरा भी भगवान है। तुकाराम कहता है कि शिवाजी के यह समकालीन थे। वारकरी संप्रदाय के स्थापना किए। वारकरी संप्रदाय की स्थापना तुकाराम। तुकाराम के उपदेश अभंगों के मसूदा में था। परमार्थ संप्रदाय के संस्थापक रा, रामदास जी थे और रामदास रामदास जी थे। इनकी प्रमुख रचना दासबोध है। महाराष्ट्र में भक्ति काल में ही एक अन्य पंथ महानुभाव पंथ की स्थापना गोविंद प्रभु ने किया। तो साथियों यहाँ से बाबर हुमायूं लोदी सब शुरू होगा। तो साथियों कैसा लगा आप लोग जरूर नीचे कमेंट बॉक्स में अपना राय दीजिएगा। बहुत मेहनत से ये यानी कि बुक पहले खरीदे साढ़े चार सौ में, फिर जाके आप लोगों के लिए वीडियो प्राप्त किया। तो दिल्ली सल्तनत खत्म हो गया। फिर मुगल में, मुगल में हम लोग बाबर पढ़ेंगे, हुमायूं पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग बाबर हुमायूं के बाद हम लोग पढ़ेंगे शेर शाह सूरी को पढ़ेंगे। फिर इसके बाद हम लोग अकबर को पढ़ेंगे। अकबर के बाद हम लोग अकबर के बाद हम लोग पढ़ेंगे किसको पढ़ेंगे, अकबर के बाद हम अकबर का लंबा है जहांगीर। फिर इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे जहांगीर के बाद शाहजहाँ, शाहजहाँ के बाद हम लोग पढ़ेंगे अलाउ कहाँ गया औरंगजेब को पढ़ेंगे। औरंगजेब खत्म हो गया। फिर उसके बाद उस, उसका शासन व्यवस्था देखेंगे। फिर उसके बाद मराठा साम्राज्य आएगा। ये सब थोड़ा छोटा है मराठा साम्राज्य। फिर उसके बाद ख़त्म हो जाएगा। तो साथियों वीडियो को शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए, नहीं पसंद आए डिसलाइक कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। मैं रवि प्रकाश विदा लेता हूँ। और थोड़ा आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि जिन साथियों ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो के नीचे लिखा होगा subscribe, S U B S C R I B E T, subscribe. इस, इसको इसको है ना ऐसे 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 क्या कहते हैं, ऐसे टिक कीजिएगा, सब्सक्राइब हो जाएगा। नीचे ला, लाइक होगा साथियों, ऐसे करके लाइक होगा, यहाँ हाथ हाथ का बना होगा लाइक, ऊपर की ओर लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। तो साथियों अपने टेक्निकल अपने TECHNICAL COMPETITION WARRIORS चैनल को अधिक से अधिक प्यार दीजिए और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all my students.